So Hello Guys, Lets Play This New Game और इस ने रिद्द का नम है Vikings War तो यह हमारी टेरिट्री होई है मैं यह हमारी आर्मी है जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर यह Cropbs हो गयी है यह मेरी आर्मी है total तो total आर्मी में मेरे पास जैसे कि यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको दिख रहा होगा यहाँ पे आप अपनी आर्मी क्रियेट कर सकते हो ओके तो मेरे पास चार तरह की आर्मी है बर्सेक है जाइंट है और स्पेर त्रो करने वाला है और एक मैजीशन है और यह एनिमी अपोजिट की आर्मी है लेफ्स किल रेम तो उन्होंने अटैक स्टार्ट किया है भी फाक यार उनके आर्मी ज्यादा तो नहीं है और उसके साथ हमें हमारी कंस्ट्रिक्शन का भी जान रगना होता है जैसे कि साथ के साथ आर्मी बनानी पड़ेगी इन पास आ है तो अफकोर्स देविल और जो यह ग्रीन सर्कल दिख रहा है इस ग्रीन सर्कल के अंदर जैसे कि वह टावर बनाना है यह तने सारे टावर बना दूंगा तो मेरी सेवटी बहुत बढ़ जाएगी चलो आगे कि तरह मूव करते हैं जहां पर आपके आर्मी आके खड़ी हो जाएगी वहाँ पर टावर बनना स्टार्ट हो जाएगा आपको कोई कंस्ट्रिक्शन की जड़त नहीं है यहाँ पर तो दिर खड़े रखोगे तो यह जो पूरा फिल अप हो रहा है ना इक पोर्शन वह पूर्शन पूरा फिल अप होगा और उसके बाद वहाँ पर अपन स्टार्ट में अभी मेरे पास 19 यूनिट्स है पहले स्टार्टिंग में ज्यादा थी यह भी काफी डैथ होगी उनकी और नई यूनिट बनाने पड़ेगी इसमें बार बार लेस्गो लेस्ट फाइट ओके तो मेरे मैजिशन काम कर रहे हैं मैजिशन बहुत पावर्फुल ह है और जितना ज्यादा एरिया होगा तुन अच्छी बात है अभी मेरा एरिया बहुत कम है स्टार्टिंग में तो एरिया कमी है अब जैसे मेरे यहाँ पर बन गया है टावन इसका के हो टावन में नाने मुझे एक्चल में मुझे यह फूड है एक तरके से फूड चाहिए आप यह फूड देख रहो अभी इसकी वह बढ़ रहा है पांसो है फिर पांसो चालीस ऐसे डिजिट से बढ़ रहा है तो मुझे इसकी ज़र्ट है अभी तो 580 मैं मैं यूज कर लिया और इसके नीचे जो दो यह दी हुई है वो आपकी उनकी हेल्थ नहीं सोरी वो आपकी स्ट्रेंथ इप्रो करने के लिए है बर्सेक की स्ट्रेंथ और जो स्पियर थ्रो करने वाला उसकी स्ट्रेंथ को इंप्रो करने के लिए है तो यह एनिमी का टावर है और यह एनिमी का सोल्जर कड़ा है अब यह अटैक करूं नहीं नहीं थोड़े वेट करता हूं उनकी आर्मी आ रही है ओके मेरे को और आर्मी कलेक्ट करने पड़े ही यह रही इसको बुला लेते हैं यहां पर काफी स्लो आ रही है यार्मी काफी स्लो है यह कहीं जा रहे हैं उपर के ओ फॉक यह यहां पर कलेक्ट हो रहे हैं यह एक साथ अटैक करेंगे नहीं नहीं हमें अटेक नहीं करना भी ओ शट आगे से भी अटेक कर दिया लगता है दोनों साइर से अटेक करने का प्लान था उनका तो लेस्ट में प्रिपेर आगे की तरफ से तो मेरा एक टावर टूट गया है कोई नहीं हो टावर तो वापिस बिल्ड हो जाएगा मेरे को पीछे के मारने आर्मी उलानी पड़ेगी ओ शिट मारो यार क्या कर रहो वाइकिंग वाइकिंग आयमें ये बहुत पुराने सोल्डर्स होते थे वाइकिंग टीवी सिरीज देखिये तो मुझे वाइकिंग टीवी सिरीज ही थी उसके अंदर नौर्वेक अंदर रहते थे टीवी सिरीज भी अच्छे थी एंड हेर वी आर्मी बहुत स्लो क्यों आ रही है तोड़ा जल्दी आया है मुझे जरुरत है इंजाइंट्स की मैजीशियन भी है अब उपर की तरफ तो कोई आर्मी रही नहीं है मैप बहुत बड़ा है इतना ज़्यादा बड़ा अभी नहीं है ये कड़ा कड़ा क्या कर रहा है लैड क्यों नहीं रहा इनको थोड़ा उपर बुलाता हूँ ताकि मेरे टावर भी विल्ड होता रहेगा असाब के साथ और बर्सेक जाइंट स्पीर त्रोर और एक मजीशियन और बना लेता हूँ रहा है ज्यास मैं उनस दोपको मार दिया है मूझे कैन यहां पर खड़ा ना जितनी तेर खड़ा रहेगा वो दीदे भी आपका स्लोट्स दिख रहे होंगे आपको जहां पर खड़ा होगा है वहाँ पे तो वो स्लोट्स पूरा बढ़ जाएगा तब आपके टावर या जो भी बनाना है वो विल्ड हो जाएगा अच्छा मेरे यहां भी बैटेक कर दिया मेरे एक टावर तो उड़ गया या रकेला इसोलजर कोई डैम इडियट्स मेरे आर्मी नहीं अभी तक आई आ गए चलो यह चार आगे अच्छा एक सोलजर मीचे तोड रहा था एक एन्वी सोलजर मेरे टावर तोड रहा था नीचे कहा हो यह रहा इसी को मार देते हैं इनको वापिस पहले यह टावर बिल्ड करने तो यहां पर एक मेरा फूड के लिए वो बनावा था इस फूड के एल्प से आपको बनाने पड़ेंगे अभी तो मेरे पास कम है आर्मी अभी तो थर्टी युनिट है maximum 50 युनिट कर सकते हो ओके यह स्पियर वाले ज्यादा इफेक्टी होता है I think स्पियर्स वाले बहुत इफेक्टी होता है यह बहुत पावरफुल भी है और इसके साथ आप अपग्रेड भी कर सकते हो अपग्रेड वाला सेक्शन काफी अच्छा था कि अप्ट आवर तोड़े का टाइम आ रहा है वेटे सब्सक्राइब करें इधर ही आ रहा है चलो इससे इससे मार देते हैं यास विट डू एट फास्ट अदिश अब देरे अदिश गड़ते जा रहे चलो अब अब अड़े करने का टाएं हागया कि मेरियार्मी को भुला लेता isब डिरा टेक करेंगे मेरियार्मी आ रही है फोम टाउन से इसके नीचे दर्ब कुछ है के हाँ यह है यह तो तोड़ी देंगे च्यार वहते हैं इसके लिए इनफ है वह एक संच खड़ान का यू की सौलज़र तो लेस्ट सी वाट विल एपन नियरली नियरली ब्रेक होई गया है चल इसे तोड़ दिया अब इसे इससे भी मार देते हैं उसके बाद हुई एरिया हमार हो जाएगा मापेक मैं फूड के लिए और बना सकता हूँ फिर बेर पास ज्यादा फूड आयागा तो आए में ज्यादा आर्मी बना सकता हूँ चल इदर से टेक शुरू करते हैं चलो बेगें ये टावर दोड़ते है सबसे पहले उपर तो कोई है नहीं तो ये टावर को लपेट रहते हैं ओ फॉक ये नीचे से उदर से गुम के आगए यार कोई नहीं अब अटेक शुरू होई गया राइट नाओ मैं अर्वांटेट में हूँ मेरे पास आर्मी बहुत ज़्यादा है भी ये दो टावर ओर तोड़ने हैं यहाँ पर मेरा वो ये बिल्ड हो गया अब यहाँ पर ये फूड करेक्ट कर लेगा ओके मेरे को ये टावर तोड़ने है यहाँ पर एक सोल्जर रहे सोल्जर से ओके ये तोड़ देंगे टावर तो अच्छा ठीक है वो सोल्जर भी मर जायागा जैट वास गूड अरे मारो यार्व इसको चलो वह भी गया मैजिशन पावरफुल है मैजिशन काफी पावरफुल है चलो अब इसका लास्ट यह उसका मैन होम्टावन है इसको डेस्ट्रय कर दिया देन मैच हमारा इसको तोड़ने तो पहले डैम इट इस टावर को तोड़ दो उसके बाद कि और इसका यह वाला टावन बचेगा इसको तो लपेटे देंगे टूटने वाला टूटने वाला कमॉन चलो गया अब इसको मेरे पास और आर्मी होगी और आर्मी मुलानी चाहिए हाँ यह खड़े जाइंट्स हैं लेस्ट गो जिल्दी आ गया उफ यह क्या हो रहा है यह खूल कहां से आ रहा है औरे उनकी आर्मी कहां से आई अब गर टूट रहा है अब गर टूट रहा तो बार निकल गए लेस्ट नट वेर मेरे आर्मी दिर्द्रे बहुत कम हो आ गए यह बहुत इतना बहुत है यह जाइंट्स काफी हैने के लिए तो जाइंट्स बहुत पाउर्फुल होते हैं ऐसे तोटना है चलो मैं और बना लेता हूं क्यों रिस्क लेना अभी मेरे पास फूट भी एक्स्ट्रा है चला अब इसको गर को तोड़ देते हैं गर को तोड़ते हैं मैच कतम डेट्स आउग तो जाइंट्स काफी पाउर्फुल हैं यह मैजिशन भी काफी अच्छे लगया मुझे यह इस्पेर पी फैक रहें पता साथ से इस्पीर थ्रो वाला गर टूटने वाला है उनका और जैसे गर टूटेंगे हमारा लेवल क्लियार कि वी वान लेकिन यह घट उटने बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है यार कमान गॉट डाम इट इडियाट्स वाइकिंग का भी पाउर्फुल होता है यार इन्रियल मैंने टीवी सिरीज देगी थी टीवी सिरीज बहुत गाजब थी फाडू टीवी सिरीज अच्छी थी उसके अंदर फाइटिंग स्किल्स बेच्छी थी मैंने इनके स्ट्रिप पढ़ी थी वह बहुत अच्छी थी तो वाइकिंग अपनी पहली बैडल जीत रहे है तो मेरा भी देख लो जैसे की फूट भी मेरा बोजा दो गया तो मैंने पूरी थोड़ा सा धरी और रखो ओके बस टूड़ गया यह यह कहां से अगे चलो ओके चलो उसका ओम डाउन तो टूड़ गया भी ने माँना है बस यह तो मारी देखें मेरे पास काफी आर्मी थी oh fuck yeah that's it that's a victory so that's it